प्यारे भक्तों, 30 मई 2022 को अद्भुत अमावस्या है। इस दिन अगर आप ये उपाय कर लेंगे तो आपके पितृ तृप्त हो जाएंगे और खुशी से झूमने लगेंगे। जब भी किसी घर के पितृ अगर नाराज़ हो जाते हैं तो उस घर में सुख शांति नहीं रहती, किसी भी चीज़ में बरकत नहीं रहती, धन आना बंद हो जाता है, कोई भी काम नहीं बनता है। तो कई बार बहुत परेशान हो जाता है व्यक्ति और उसे समझ में नहीं आता कि अब पितरों को कैसे खुश किया जाए। तो आप अगर इस अमावस को ये उपाय कर लेंगे तो पक्का आपके पितृ हमेशा के लिए खुश हो जाएंगे और आपके घर में सुख शांति समृद्धि और धन की वर्षा होगी। करना क्या है ध्यान से समझ लीजिए। सबसे पहले हम ये बता देते हैं कि इसी अमावस को क्यों करना है, बाकी अमावस को क्यों नहीं। वैसे तो आप किसी भी अमावस के दिन ये कार्य कर सकते हो, लेकिन इस अमावस के दिन करोगे तो आपको विशेष लाभ मिलेगा, क्योंकि एक तो ये जेठ के माह की अमावस है, दूसरा इस दिन शनि देव का जन्म है, तीसरा इसी दिन वट सावित्री व्रत है, और सबसे बड़ी बात ये सोमवती अमावस्या है और ये इस साल की अंतिम अमावस्या है। सोमवती अमावस्या का महाभारत के काल से ही बहुत अधिक महत्व है। लगभग 30 सालों के बाद ऐसा संयोग बन रहा है, तो आप इस अवसर को हाथ से ना जाने दें। अमावस के दिन खास करके सोमवती अमावस जो कि 30 मई 2022 को है, वैसे तो अमावस प्रारंभ हो जाएगी 29 मई को दो बज के चौवन मिनट से शाम को दोपहर के बाद, और समाप्त होगी ये 30 मई को शाम को चार बज के उनसठ मिनट पर। लेकिन आपको 30 मई को ही अमावस्या मनानी है, क्योंकि जो तिथि सूर्योदय में पड़ती है ना, यानी कि 30 मई को जब सूर्योदय शुरू होता है तो अमावस जब शुरू हो जाती है, तो जब सूर्योदय में तिथि होती है उस दिन अमावस करनी चाहिए। तो 30 मई को आप अमावस्या करेंगे। तो इस दिन आप कुछ भी करेंगे उसका आपको अनंत गुना ज़्यादा लाभ मिलेगा। दान करेंगे तो दान का, कोई भी कर्म करेंगे उसका, गंगा में स्नान करेंगे उसका, और अगर आप नाम जप करते हो उसका भी आपको अनंत गुना फल मिलेगा। आप अपनी इच्छा भगवान से बताते हो वो भी शीघ्र पूरी होगी। तो आपको अपने पितृ खुश करने हैं, इस बारे में हम बात करेंगे। पितरों को खुश करने के लिए अमावस के दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में उठें, उठ करके नहा धो करके आप सबसे पहले अपने पितरों के लिए नाम जप करेंगे।
क्योंकि जब पितरों को मुक्ति नहीं मिलती तो वो हमेशा परेशान रहते हैं। तो वो चाहते हैं कि कोई उनके कुल में ऐसा इंसान व्यक्ति पैदा हो जो उनके नाम का नाम जप करे, भगवान से उनके लिए प्रार्थना करे और उनको मुक्ति मिल जाए। तो आपको सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके नहा करके, नहाना चाहते हो अच्छी बात है, नहीं नहाए तो बगैर नहाए भी ये कर सकते हो आप। तो आपको अपने पितरों के, सारे घर के पितरों के नाम का संकल्प लेना है कि हे पितरों, मैं आपके लिए संकल्प लेता हूँ, मैं आज सोमवती अमावस्या के दिन आपके नाम का जप करूँगा। आप हमेशा हमेशा के लिए खुश हो जाएंगे और आपको मुक्ति मिल जाएगी। तो ऐसा करके आपको आधा घंटा नाम जप करना है अपने पितरों के लिए। जिस भी भगवान को मानते उसी भगवान का नाम मन मन में बोलते रहना है। तो उस दिन का किया हुआ नाम जप आपके पितरों को जाएगा वो, और कई गुना ज़्यादा फल मिलेगा। आपके पितर तृप्त हो जाएंगे, शांत हो जाएंगे। उसके बाद आप अपने पितरों के लिए जो भी खीर बनाते हैं, अमावस का जो भी क्रिया करते हैं वो करें, उनको जल अर्पण करें, वो आपकी मर्जी है। लेकिन शारीरिक क्रिया से कई गुना ज़्यादा फल मिलता है मानसिक क्रिया का जो अमावस के दिन करेंगे। तो आप ऐसा करें और पितरों को सदा सदा के लिए खुश करें और अपने घर में धन की वर्षा करें, सुख शांति समृद्धि को लाएं। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें ताकि वो भी लाभ उठा सकें।
मिलते हैं बहुत ही जल्द किसी नए वीडियो में, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय श्री राम प्यारे भक्तों।